Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. So guys, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस। ये बिल्कुल सेम है जैसे हमने पहले पढ़ा था मिट्रल वॉल्व स्टेनोसिस या फिर बाइकस्पिड स्टेनोसिस, बस वॉल्व की जो है जहाँ पे प्लेसमेंट है उसका डिफरेंस है, बाकी डिजीज़ एग्जैक्टली सेम है। इसमें क्या होता है, नैरोइंग और थिकनिंग हो जाती है जो हमारी ट्राइकस्पिड वॉल्व होती है जिसकी। अब ट्राइकस्पिड वॉल्व कहाँ पे प्रेजेंट होती है, जो हार्ट का राइट साइड होता है वहाँ पे, between the right atrium and right ventricle. अगर ट्राइकस्पिड वॉल्व का स्टेनोसिस होगा तो जो राइट एट्रियम है उससे हमारा जो ब्लड फ्लो जाता है राइट वेंट्रिकल में, उसकी क्या हो जाएगी, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाएगी। इसके कॉजेज या फिर इटियोलॉजी की अगर हम बात करते हैं तो रूमेटिक हार्ट डिजीज़ हो सकती है, फिर राइट एट्रियल मिक्सोमा जो है उसकी वजह से हो सकता है। Risk factors क्या क्या होते हैं, यानी कि कौन से लोग जो हैं ज़्यादा प्रोन होते हैं, जिनको पहले से कोई डिजीज़ हो वो लोग कौन से होते हैं। तो रूमेटिक फीवर अगर किसी को है, कंजेनाइटल हार्ट डिफेक्ट है, एजिंग एक फैक्टर हो सकता है। अगर किसी को हिस्ट्री है हार्ट अटैक की या हार्ट फेलियर की, उसके साथ साथ अगर इन्फ्लामेटरी हार्ट डिजीज़ हैं जैसे कि पेरिकार्डाइटिस या फिर किसी में कैल्शियम डिपॉजिट ज़्यादा हो रहा है वॉल में, तो वो सारे क्या होते हैं, रिस्क पे होते हैं ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस होने के। उसके बाद बारी आती है Pathophysiology की। हमें पता है कि अगर स्टेनोसिस होता है तो आगे ब्लड नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो reduce flow into right ventricle, यानी कि राइट वेंट्रिकल में जो है वो ब्लड का फ्लो कम हो जाता है, जिसकी वजह से ब्लड बैक फ्लो मारता है राइट ओट्रियम में। राइट ओट्रियम में ब्लड ज़्यादा ही ज़्यादा ज़्यादा इकट्ठा होता रहेगा तो क्या हो जाएगा, उसकी हाइपरट्रोफी यानी कि उसका साइज़ इंक्रीज हो जाएगा। तो राइट एट्रियम की हमें वहाँ पे क्या होती है, हाइपरट्रोफी देखने को मिलती है। उसके बाद क्या होगा, जो हाइपरट्रोफी हो जाएगी तो राइट ओट्रियम की भी तो एक कैपेसिटी है ना ब्लड को अपने अंदर लेने की, अब वो भी उसकी कैपेसिटी भी क्या होगी, ख़त्म होगी, तो ब्लड फिर वापस से बैक फ्लो कहाँ हो जाएगा, जो हमारा सिस्टमिक वेनस रिटर्न है वहाँ पे ब्लड वापस जाता जाएगा, वेनस रिटर्न होता रहेगा, जिसकी वजह से हमें हिपैटोमेगैली और असाइटिस देखने को जो है मिलता है। अब इसकी क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस या फिर हम कह सकते हैं साइन एंड सिम्टम्स क्या होंगे, तो कोल्ड स्किन रहेगी, जब आप टच करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा कोल्ड फील होएगा, हिपैटोमेगैली हो सकता है, ठीक है, फटीगनेस देखने को मिलेगी, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट रहेगा, जुगुलर वेन जो होती है हमारी वो डिस्टेंशन रहेगी, यानी कि अलग से दिखेगी, हार्ट की जो है साउंड वो मरमर साउंड जो है हमें सुनाई देगी, डिज्निया देखने को मिलेगा, पेरिफेरल एडिमा होएगा, असाइटस हो सकता है। उसके बाद फ्लटरिंग डिस्कम्फर्ट रहेगा नेक में, हिपैटिक कंजेशन होएगा, हिपैटोमेगैली भी हो सकती है और हिपैटिक कंजेशन भी हो सकता है। उसके बाद क्या होएगा, हमें कुसमोल साइंस देखने को मिल सकता है। इसमें क्या होता है, पैराडॉक्सिकल जो है राइज हो जाता है, जो जुगुलर वेन है उसमें प्रेशर, जब भी हम इंस्पिरेशन करते हैं, यानी कि जब भी हम इंस्पायर करेंगे तो जो हमारी जुगुलर वेन है उसमें जो पैराडॉक्सिकल प्रेशर है वो इंक्रीज हो जाता है, राइज अप हो जाता है, ठीक है। डायग्नोस्टिक इवेल्युएशंस की अगर हम बात करते हैं तो हम ऑस्कल्टेशन कर सकते हैं, चेस्ट एक्सरे करा सकते हैं, ईईजी करा सकते हैं, फिजिकल फाइंडिंग्स कर सकते हैं और उसके साथ साथ हम ईसीजी करा के भी देख सकते हैं।
उसके बाद बारी आती है मैनेजमेंट की, तो यहाँ पे हम सर्जरीज कर सकते हैं, ट्राइकस्पिड वॉल्व जो है उसको रिपेयर कर सकते हैं, कोन ट्राइकस्पिड वॉल्व को हम रिपेयर करा सकते हैं, कर सकते हैं। Minimally invasive tricuspid valve repair, यानी कि अगर थोड़ी बहुत कहीं पे प्रॉब्लम है तो हम इन्वेसिव तरीके से भी उसकी वॉल्व को रिपेयर करा सकते हैं और पूरी ट्राइकस्पिड वॉल्व को भी जो है हम रिप्लेस कर सकते हैं, यानी कि रिप्लेसमेंट कर सकते हैं। कॉम्प्लिकेशंस की अगर हम बात करते हैं तो हमें कंजेस्टिव हार्ट फेलियर दिख सकता है एज अ फर्दर डिजीज़ को जो है अगर प्रोग्रेसिव वे में लेंगे, उसके साथ साथ हमें आर्टेरियल फिब्रिलेशन भी देखने को मिल सकता है।